नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBNNetwork पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। एक ट्वीट आप भी देख सकते हैं, रविवार को सेकंड हाफ में salahuddinshoaibchoudhury, जो ब्लिट्स के संपादक हैं, बांग्लादेशी पत्रकार हैं, उन्होंने ये ट्वीट किया और उन्होंने राहुल गांधी के यूएस दौरे का पूरा खुलासा किया है। ट्वीट में शोएब चौधरी ने ये साफ-साफ लिखा है कि राहुल गाँधी किस किस से मिलने वाले हैं। वैसे Social Media पे राहुल गाँधी के विदेशी दौरे पर जो वो जा रहे हैं 8 से 10 के बीच में, काफ़ी सारे सवाल उठ रहे हैं। इसी पर बात होगी दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले मेरा वही आग्रह, वही निवेदन, चैनल को आप subscribe कर लीजिए। कंटेंट अगर पसंद आ रहे हैं तो लाइक ज़रूर कीजिए, comment भी कीजिए और सभी राष्ट्रवादी नेशनलिस्ट चैनल के प्रति अपना स्नेह बनाए रखिए। अच्छा, ये बात समझनी भी बहुत ज़रूरी है कि विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, हरियाणा में भी, जम्मू कश्मीर में भी। तो राहुल गाँधी का प्रचार करना इन स्टेट्स में ज़रूरी है या फिर राहुल गाँधी का प्रचार जो बाइडेन के लिए करना ज़रूरी है? You know, वो अमेरिका जा रहे हैं, वहाँ भी चुनाव होने वाले हैं, लेकिन जो प्रोग्राम कांग्रेस की तरफ से जारी किया गया है उसके अकॉर्डिंग नेता प्रतिपक्ष राहुल गाँधी 8 से 10 सितंबर तक अमेरिका के 3 दिवसीय दौरे पर रहेंगे। इस दौरान वो भारतीय मूल के लोगों के साथ बातचीत करेंगे, संवाद करेंगे। टेक्सास यूनिवर्सिटी में और वाशिंगटन डीसी और डलास में कई कार्यक्रमों में वो हिस्सा लेने वाले हैं। इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के प्रमुख और राहुल गाँधी के अंकल सैम पित्रोदा, उन्होंने शनिवार को एक वीडियो बयान में कांग्रेस नेता राहुल गाँधी के बारे में उनके अमेरिकी दौरे का विवरण साझा किया। और एक और चीज़ है, गत जून में भी लोकसभा के नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद राहुल गाँधी का ये पहला दौरा होगा। सैम पित्रोदा ने कहा कि वो अमेरिकी यात्रा करने जा रहे हैं। यात्रा बड़ी संक्षिप्त रहेगी। राहुल गांधी 8 सितंबर को डालास शहर में होंगे, 9 और 10 सितंबर को वाशिंगटन में रहेंगे। इस दौरान वो भारतीय मूल के लोगों से बातचीत करेंगे और कारोबारियों, स्टूडेंट्स और थिंक टैंक के साथ संवाद करेंगे। अब दिलचस्प बात क्या है, राहुल गांधी के विदेशी जो दौरे होते हैं ना, उसके दौरान जैसे अगर वो 4 दिन के लिए कहीं जा रहे हैं तो 2 दिन उनके अचानक से वो रडार से गायब हो जाते हैं। किसी को नहीं पता चलता कि वो कहाँ जा रहे हैं, कहाँ बैठे हुए हैं। आई मीन वो चीन के साथ हक्का नूडल्स खा रहे हैं या डोनाल्ड लू के साथ कोई नई योजना पे काम कर रहे हैं। अब बांग्लादेशी पत्रकार salahuddinshoaibchoudhury ने भारतीय टीवी चैनल के डिबेट में ये बात कह दी है कि राहुल गांधी ने लंदन में एक बैठक की, उसमें तमाम एंटी इंडिया टीम मौजूद थी और खालिदा बेगम के बेटे से भी उन्होंने मुलाकात की। अब यहाँ से एक नई चर्चा शुरू हो गई है। एक नहीं दो दो सीक्रेट मीटिंग का दावा शोएब चौधरी कर रहे हैं, लेकिन अब वो कोई ऑर्डिनरी नेता नहीं है, अब वो नेता विपक्ष भी है। ऐसे में उनकी यात्रा को कई एंगल से देखा जा रहा है। जांच एजेंसियां भी अपना काम शुरू कर चुकी हैं। अक्सर तो राहुल गांधी अपनी यात्रा में भारत विरोधी बातें करते रहे हैं, आपने सुना ही है। कभी वो अपने संविधान की बात करते हैं कि खतरे में है, तो कभी कहते हैं कि भारत में लोकतंत्र खतरे में है, भारत में माइनॉरिटी सेक्शन जो है वो सेफ नहीं है। इस तरीके की तमाम बातें वो पास्ट में करते रहे हैं और इसके साथ ही एंटी इंडिया टीम से भी मिलते हैं। ये कई बार तस्वीरों में आपने भी देखा। एक और बात है, राहुल गांधी विदेशी यात्रा से जब लौटते हैं तो लौटने के बाद वो जो ज्ञान लेके आते हैं ना, वो ज्ञान भी उनकी बातों में साफ नजर आता है। आ, मेरे शो में सीनियर जर्नलिस्ट Omkar Chaudhary आए थे और मैं आपको एक वो छोटा सा क्लिपिंग भी साझा करती हूँ आपके साथ कि उन्होंने क्या कहा। उसके बाद फिर देखते हैं कि बांग्लादेशी पत्रकार ने राहुल की यात्रा को लेकर के क्या ट्वीट किए हैं। पहले हम Omkar Chaudhary जी को देखते हैं।
करते हैं और इंटरेक्शन के दौरान वो कुछ ऐसा शो करते हैं, महापुरुष है और जो स्वयं सिद्ध महापुरुष होता है उसको किसी से ज्ञान लेने की जरूरत थोड़ा है। तो वो अमेरिका क्यों जाते हैं, यूके क्यों जाते हैं, दूसरे देशों की यात्राएं क्यों करते हैं, वो अपने आप में एक रहस्य का विषय है। अ, दो साल पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब अमेरिका जाने वाले थे आधिकारिक दौरे पर भी, और चूंकि यूएन महासभा का सेशन भी सितंबर में ही होता है हर साल, तो उसको भी संबोधित करना था, तो राहुल गांधी भी उस सेशन के कुछ समय पहले हफ्ते भर के लिए अमेरिका पहुंच गए थे।
जी।
अब कांग्रेस के लोगों से, उनके रणनीतिकारों से जब ऑफ द रिकॉर्ड बात की जाती है कि ये सितंबर में ही अमेरिका जाने का क्रम क्यों शुरू किया है राहुल गांधी ने, तो उनका प्राइवेटली एक तर्क होता है, बल्कि मैं कहूँगा कि कुतर्क होता है। उनका कहना है कि साहब मोदी जी चूंकि अमेरिका और दूसरे देशों में जाकर के जो वहाँ भारतीय बसे हुए हैं उनसे इंटरेक्शन करते हैं और इंटरेक्शन के दौरान वो कुछ ऐसा शो करते हैं कि जैसे 2014 से पहले तो इस देश में कुछ हुआ ही नहीं है और जो भी हुआ है वो गलत ही हुआ है, और कांग्रेस तो बड़ी पापी बल्कि महापापी पार्टी है, बड़ी भ्रष्टाचारी पार्टी है, उसने तो देश की इकोनॉमी को भी बर्बाद किया, देश की छवि को भी बर्बाद किया। जैसे 2014 से पहले तो पासपोर्ट की कोई कीमत ही नहीं थी और 2014 के बाद ही पासपोर्ट की कीमत भी है, सम्मान भी है, सारी चीज़ें हैं। और 2014 के बाद ही सारी प्रतिभाएं अब पूरी दुनिया में जो है वो उभर उभर करके सामने आई हैं, जैसे 2014 के पहले तो कुछ हुआ ही नहीं है। तो राहुल गांधी भी अब मोदी जी के उनकी निगाह में जो कांग्रेस के लिए दुष्प्रचार है उसको काउंटर करने के लिए अमेरिका जाते हैं, उनका ये कहना है। लेकिन सब जानते हैं कि राहुल गांधी की मुलाकातें किन किन से होती हैं, कहाँ कहाँ वो जाते हैं, और उसके बाद जो आजकल Social Media में और दूसरे तमाम क्षेत्रों में टूल किट का जिक्र होता है कि राहुल गांधी जब जब विदेश यात्रा से लौटते हैं तो उसके बाद कुछ ना कुछ कांड हो जाता है, कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि जिसकी वजह से वो सुर्खियों में आते हैं, या अलग-अलग कुछ, कभी कोई किसान के नाम पर आंदोलन शुरू हो जाता है, कभी कोई शाहीन बाग शुरू हो जाता है, कभी कोई दूसरे कांड शुरू हो जाते हैं। तो क्या ऐसा कुछ करने के लिए वो जाते हैं? तो ये अपने आप में एक रहस्य की तरह है, पर अब रहस्य भी नहीं रह गया है, क्योंकि श्रीलंका में जिस तरीके से घटनाएं घटी थी, बांग्लादेश में जिस तरीके से 5 अगस्त को शेख हसीना सरकार का तख्ता उलट दिया गया, वहां पर अमेरिका के एक पिट्ठू मोहम्मद यूनुस को कार्यकारी बना करके शपथ दिला दी गई, और वहां जिस तरीके के घटनाक्रम इस समय चल रहे हैं उसको लेकर के अब लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि एक्चुअल में बांग्लादेश जो है वो तो एक कहना चाहिए कि ट्रेलर है, असली जो टारगेट है वो तो भारत है, और भारत असली टारगेट क्यों है और उसके लिए कहाँ-कहाँ से किस-किस तरह की तैयारियां चल रही हैं, एक पूरा इकोसिस्टम है। इसके अलावा george soros से लेकर के कनाडा में, यूके में, यूएस में बैठे हुए कुछ दूसरे लोग भी हैं, वहाँ का डीप स्टेट भी है, पाकिस्तान का डीप स्टेट भी है, चाइना भी खार खाए ही रहता है। और ये सब नरेंद्र मोदी के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद से तो कुछ ज़्यादा ही हत्थे से उखड़े हुए लोग हैं, ताकतें हैं। और ये अब 2029 का इंतजार नहीं करना चाहते, अगले लोकसभा चुनाव का इंतजार नहीं करना चाहते।
तो आपने देखा कि Omkar Chaudhary जी ने क्या-क्या बात कही है। अब ज़रा देखते हैं कि शोएब जो ब्लिट्स के संपादक हैं, शोएब चौधरी, वो क्या कह रहे हैं। ये इनका ट्वीट है। इन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है, highlights of meetings, Donald Lu first number पे, आई मीन जिनसे ये मिलेंगे, उसके बाद george soros और उसके बाद National Endowment for Democracy officials. ये उनके यूएस ट्रिप के जो सितंबर 8 से 10 के बीच में है उसके हाईलाइटेड हैं। इन इन लोगों से मिलेंगे, ये, ये इनका प्रोग्राम है। एक इनका और ट्वीट है, वो भी मैं आपको दिखाती चलती हूँ। अब इसमें उन्होंने hello Rahul Vinci, you are visiting US from September 8 to 10 and prior to it why you have mobilized lobbyist to set appointment with the presidential candidates, why you are carrying a dossier against pm modi stating India is at risk of becoming Hindu state. तो ये अपने आप में इनकी बहुत बड़ी टिप्पणी है। तो अब आप देखिए, इसको लेकर के एक चर्चा सी शुरू हो गई है कि ये क्यों जा रहे हैं। अच्छा, एक और बात है, ये मतलब जाहिर सी बात है कि राहुल विदेश की यात्रा पर क्यों है, क्यों जा रहे हैं, आपने ये ट्वीट देखे ही ना? तो विधानसभा से पहले ऐसा कौन सा ज़रूरी काम है? सवाल सबसे बड़ा ये है कि भारत में विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं, हरियाणा में भी हैं और जम्मू कश्मीर में भी है। जम्मू कश्मीर की सिचुएशन आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके से कांग्रेस के बयान होते हैं, किस तरीके से इन्होंने कहा है कि हम 370 हटाएंगे, ये सब बातें कह चुके हैं। अब चूंकि राहुल गांधी यूएस दौरे पे जा रहे हैं, तो सीधा सा मतलब है कि ये इन्हें हरियाणा और जम्मू कश्मीर से ज़्यादा चिंता जो बाइडेन के चुनाव की है, क्या उनका प्रचार करने जा रहे हैं। लेकिन ये क्यों जा रहे हैं, इस पर भारतीय जांच एजेंसियां भी अब इस पे काम कर रही हैं कि इनके जाने का मकसद क्या है। हालांकि आपने वरिष्ठ पत्रकार Omkar Chaudhary की भी बात सुनी, उन्होंने भी अपना एक आ, सोच रखी है कि ये क्यों जा रहे हैं, क्योंकि इन्हें हमेशा सितंबर में ही ये अपना विजिट वहाँ के लिए क्यों प्लान करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि ये वहाँ पर डोनाल्ड लू के साथ मुलाकात करेंगे, ये वहाँ पे george soros के साथ मुलाकात करेंगे। ये जो सब एंटी इंडिया फेसेस हैं उनके साथ ही अगर मुलाकात करते हैं तो अब ये एक साधारण नेता नहीं है, अब ये एक नेता विपक्ष है। ऐसे में अगर ये अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझेंगे और देश विरोधी ताकतों से अगर ये बात करते हैं तो ये फिर भारत के लिए बहुत गंभीर बात हो जाती है, बहुत सीरियस बात हो जाती है। तो दोस्तों, आपने मेरे साथ पूरा वीडियो देखा, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। And again the same thing, आपको अगर मेरे कंटेंट अच्छे लग रहे हैं तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिए एंड जो बेल आइकन आप देखते हैं ना, उसको आप हिट ज़रूर कर दीजिए और उसमें ऑल पे जा कर के देख लीजिए कि आप सही जगह पर हैं या नहीं हैं, तभी आपको मेरे नोटिफिकेशन मिलेंगे। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।